नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज फिर से मैं अपनी टेरेस गार्डन में आपको लेके आई हूँ अपनी भिंडी के पौधे और उनकी हार्वेस्टिंग दिखाऊँगी। बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही अच्छा लगेगा आपको भी देख के। छोटे से छोटे पॉट्स में मैंने भिंडी के पौधे लगाए हैं और बहुत छोटे जगहों में भी बहुत अच्छी ये फ्रूटिंग कर रहे हैं। कुछ पौधे तो मैंने एकदम छोटे ग्रो बैग में लगाए हैं, जिसमें भले ही एक छोटे ग्रो बैग में एक ही प्लांट हो रहा है, लेकिन वो भी अच्छी फ्रूटिंग कर रहा है। देखिए, दस इंच के ग्रो बैग में ये मिर्च का पौधा लहलहा रहा है और शानदार फ्रूटिंग कर रहा है। अभी कुछ दिन पहले ही मैंने अचारी मिर्च हार्वेस्ट की थी। अब ये हरी मिर्च मेरे दस दस इंच के पॉट में हो रही हैं और कुछ मैंने लोबिया की बेल लगाई हैं और एक प्लांट तो मेरा मिर्च का ऐसा हो रहा है जिसमें अंदाज ही नहीं आ रहा है कितनी पत्तियाँ हैं और कितने फ्रूट लगे हैं। सब ये हरी मिर्च खूब सारी अभी हो रही है। लोबिया का जो मैंने प्लांट लगाया है उसमें भी फ्रूटिंग शुरू हो गई है। अभी इक्का दुक्का लोबिया की फलियाँ निकल रही हैं। वैसे तो गुच्छे गुच्छे में लोबिया होते हैं, लेकिन अभी कम कम ही ये फल निकल रहे हैं। खूब सारे फूल लोबिया की बेल में आए हुए हैं। हफ़्ते दस दिन में ही इसमें अच्छी फ्रूटिंग होने लगेगी। लोबिया की बेल भी मैंने बहुत बड़े कंटेनर्स में नहीं लगाई है। ये इन्हीं ग्रो बैग्स में जिनमें पहले मैंने बैगन के पेड़ लगाए थे और अचारी मिर्च लगाई थी, उन्हीं ग्रो बैग्स में मैंने ये लोबिया की बेल लगाई है। अब ये मैं आज अपनी भिंडी हार्वेस्ट करने के लिए आ गई हूँ। आज दिन में धूप बहुत तेज़ थी तो एकदम सारे पौधे भिंडी के झुलस गए हैं। वैसे मैं आज तीसरी बार भिंडी तोड़ने लगी हूँ। पहले मुझे भिंडी की वीडियो बनाने का समय नहीं मिल पाया तो वो वैसी रह गई। तो मैंने कहा आज कुछ भिंडियों को हार्वेस्ट करके आप लोगों को दिखाया जाए। देखिए छोटे छोटे ग्रो बैग्स और घर की छत में भी किस तरह हम सब्ज़ी उगा सकते हैं। वैसे तो पूरी सब्ज़ी की रिक्वायरमेंट इन ग्रो बैग्स से पूरी नहीं हो सकती, लेकिन फिर भी हफ़्ते में दो सब्ज़ियाँ आराम से इन ग्रो बैग्स की मुझे मिल जा रही हैं। सबसे बड़ी बात तो यह है कि सब्ज़ियाँ एकदम ऑर्गेनिक और फ्रेश हैं। दोस्तों, मैं किसी भी तरह का केमिकल फर्टिलाइज़र अपनी इन गार्डन में नहीं डालती हूँ, क्योंकि कोई फ़ायदा नहीं है अगर हम इसमें यूरिया डालें या फिर इस तरह की कोई भी चीज़ डालें तो सब्ज़ी उगाने का कोई फ़ायदा नहीं है। इन सब्जियों में सिर्फ़ गोबर की खाद और वर्मी कंपोस्ट ही पड़ी रहती है और बहुत से बहुत मेरी किचन डिकम्पोस्ट से ही ये सारे प्लांट उगे हुए हैं। इन गमलों और ग्रो बैग्स में जितनी भी वीड्स उगती हैं, खरपतवार उगती हैं, मैं उन्हें उखाड़ के इसी सॉइल में दबा देती हूँ और कुछ दिनों बाद वो भी डिकम्पोस्ट होके खाद बन जाती हैं। और दोस्तों, जो धनिया मैंने फ्री में उगाया था, इसकी वीडियो भी मैंने बना के अपने चैनल पर डाली थी, वो देखो अभी भी इतना अच्छा खासा चल रहा है। ऑर्गेनिक है तो हर तीसरे चौथे दिन मैं इसको हार्वेस्ट करके चटनी वगैरह बना लेती हूँ और कभी कभी चटनी बनाने का मौका जब नहीं मिलता है तो मैं इसकी पत्तियों को सुखा के इसका पाउडर भी बना लेती हूँ। मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था कि छोटी मोटी चीज़ों के लिए मुझे कभी भी बाज़ार नहीं जाना पड़ता है। पुदीना, धनिया, हरी मिर्च, कागज़ी नींबू, ये सब और कड़ी पत्ता, ये तो मेरे वहाँ गार्डन में आराम से हो ही जाते हैं और साथ ही साथ सीजनल सब्ज़ियाँ भी खूब होती हैं।
अभी बरसात से पहले खूब सारा हरा साग हुआ था जो हमने भी खूब बनाया और पड़ोसियों को भी खूब बांटा। पुदीना, हरी धनिया और करी पत्ता की रिक्वायरमेंट तो लगभग रोज़ ही मेरे घर में रहती है, इसलिए मैंने तीन चार पॉट जो अलग अलग हैं उनमें करी पत्ता भी लगाया है। कुछ तो अभी इस बार मैंने बीज भी बोए हैं और तीन गमलों में मैंने करी पत्ता बोया है। दोस्तों समय समय पे मैं आपको अपने गार्डन का ओवरव्यू दिखाते रहती हूँ, कभी हार्वेस्टिंग दिखाती हूँ और कभी छोटी छोटी पौध लगाना दिखाती हूँ। तो दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। इधर देखिए, मैंने जो अभी बीच में हल्दी बोई थी, इतने बड़े बड़े इसके पेड़ निकल आए हैं। हल्दी और अरबी के पेड़ खूब अच्छे हो रहे हैं। दोस्तों, जब भी आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें तो बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि मैं जो भी वीडियो डालूं आप तक जल्दी से जल्दी पहुंच जाए। देखिए कितने शानदार ये अरबी के पत्ते हो रहे हैं। बारिश का पानी अटका हुआ है, ऐसा लग रहा है जैसे मोती इनके ऊपर बिखर रहा हो। कभी-कभी बहुत तेज़ बारिश हो रही है तो सारे पत्ते धुले हुए हैं और एकदम चमकदार बने हुए हैं। अरबी के पत्तों के पतौड़े और इसका साग बहुत ही लाजवाब होता है। एक दिन बना के इसकी वीडियो भी आप लोगों को दिखाऊंगी। दोस्तों, मेरा एक डेली रूटीन है कि मैं सवेरे नहाने के बाद अपनी गार्डन में एक चक्कर ज़रूर आती हूँ। जो भी उसमें खरपतवार जमी होती है उसको निकाल के फेंक देती हूँ और कोई भी चीज़ मुझे करी पत्ता या कोई हार्वेस्ट करके ले जाना होता है तो मैं सवेरे एक चक्कर ज़रूर छत में आती हूँ अपनी। पुदीना, कड़ी पत्ता और भिंडी मैंने हार्वेस्ट कर ली है। अब सोच रही हूँ कि थोड़ा सा हरी मिर्च भी मैं तोड़ जाऊँ ताकि एक मैं चटनी भी इसकी आराम से बना सक सकूँ। लगभग पाँच छः साल से मैंने ये छोटी मोटी चीज़ें बाज़ार से नहीं ख़रीदी और ख़रीदी भी हैं तो बहुत कम नहीं के बराबर। देखिए मैंने इतनी सारी चीज़ें हार्वेस्ट कर ली हैं, भिंडी की सब्ज़ी, हरी मिर्च, पुदीना और करी पत्ता। तो दोस्तों आप मेरे चैनल पर बने रहें, पूरी वीडियो देखें और लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। मैं फिर किसी नई जानकारी के साथ आपको मिलूँगी। तब तक के लिए नमस्कार।